नमस्कार स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारी चैनल में दोस्तो केल लाउल इस समय सबसे खास परफॉमेंस कर रहे हैं या फिर यूँ कहें कि केल लाउल इस समय अपने करियर के पीक पर चल रहे हैं लेकिन हमारे इस वीडियो में आपको पता चलने वला है कि कैसे दोस्तों के लाहूल के एक बार फिर से पुरी दुनिया में तारीफ हो रही है और कहा जा रहा है कि केल लाहूल आने बाद इन दिनों में ना सिरप टीम इंडिया के कप्तान बनने वाले है बलकि केल लाहूल ने जो साल 2023 में T20 World Cup होगा उसमें यवी केल लाहूल से बहुत चारदा उम्मीदे हैं खास बात ये रहे कि इस पारी के बाद केल लाहूल एकवार फिर से औरेंज कैप की रेस में टॉप पर पहुँच गए हैं और केल लाहूल के ये जो रन मारने की गती है वो लगतार बरकरार है इसी वज़े से केल लाहूल बड़े से बड़े तिकश खिलाडियों को भी साल 2022 के आई केल में पीशे छोड़ चुके हैं फिर वो चाहे रिसब पन्तों, विराट कोली हों, महिंदर सिंधोनी हों या फिर सिरे से ये रोहिस्तरमा जैसे दिगज खिलाडी हों हर किसी को केल लाहूल ने पीशे छोड़ रिया है और केल लाहूल की ये फॉर्म दोस्तों यकीनन बेहरी बड़ी और कारगर साबित हो रही है, इसी वज़े से पूरी दुनिया में केल लाहूल की तारिफ हो रही है, लेकिन अब मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे देज के परधान मंतरी भी केल लाहूल की तारिफ कर रहे हैं, मैं आपको बता दो अभी कि हाली में देज की गवर्मेंट ने भी माना है कि केल लाहूल जैसा खिलाडी यकीनन बहुत ही जाला काम आने वाला है भारत के और आने वाल दिनों में इस साल जो T20 World Cup होने वाला है 2022 में वो जरूर टीम इंडिया ही जीदेगी क्योंकि केल लाहूल की जो फॉर्म है वो यह सा बटलर इसके लावा किसी भी खिलाडी में इतनी हमत नहीं है कि वो केल लाहूल को पचाँड सके ahipel के बड़े से बड़े खिलाडी भी केल लाहूल से पीछे निजर आ रहे हैं और इसके पीछे सिर्प एक ही वजह है और वो है केल लाहूल की सान्दार फॉर्म, तो उमीद करके जरू बताना क्योंकि केल लाहूल ने बड़े से बड़े दिगज खिलाडी को पचार दिया है जो कि अपने आप में एक बड़ी बात है और पिछले मुकाबले में भी दिल्ली कैपिटल जैसी टीम को केल लाहूल ने अपनी कप्तानी अपनी तूज बुरी तरह से हरा दि अडिवाद की बड़े लाहूल ने से दिल्ली टारो कि अन्या है इन्या की बड़े आएज़ी घरूवाद करत भी जग्तानी तो से बड़े श्रूई टूने जिल्स दिल्ड़े जो अर्वे ओयले रमीज अ